Hello friends, मैं अनामीका, मेरी कीजिन में आप सभी का स्वागत है Friends, आज मैं गौार्ड फली की सबजी की रेस्पी लेकर आएं इसे वनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेश्टी रगता है तो friends इस रेस्पी को आप जो ट्राइ किजिए का ग्वारफली बहुत ही हेलरी सबजी होता है, सीजन में ताजी ताजी ग्वारफली मिल जा है, और इस तरीके से आप सब्जी बनाके खाईए, कितना अच्छा टेश्ट आ रहा है, तो फ्रेंज अगर आज की मेरी ग्वारफली की टेश भी आपको पसंद आए, तो मेरी चैनल क को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूले, गैस पर हमने एक कडाही ले लिया है, अब हम गैस को अन करेंगे, कडाही को अच्छे से गरम होने देंगे, और इसमें हम एक चमच तेल डालेंगे, यानि कि एक बड़ा चमच हम तेल डा है, अब हम उसमें डालेंगे एक चमच जीरा, दो सुख्षी लाल मिर्च, चाल लॉंग, दो तीन तेज पत्ति, और इसे हम छोड़ देंगे, खोड़न को हम श्लो फ्लेम पे अच्छे से तरखने देंगे, खोड़न का कलर चेंज हो गया है, खोड़न कभी जलने नहीं देन हमें जादना चाहिए, जस उसमें हलका सब्राउन निस आ जाग तो हम उसमें बड़ा शाइच दो प्याज को हमने बारिक बारिक काट लिया है, उसे फोरन में छोड़न को देंगे, और इसे प्रल्ड़न कर देंगे, तो स्प्याज को हमने थोड़े देर के लिए प्त्नू में ही डाल देंगे अद्रक लेक्षुन का दर्दरा कुटा हुआ पेश क्योंकि इसे भी हमें प्याज के साथ एक से देव मिनट तक भूनना है अब हम इसे की प्याज के साथ देव मिनट तक भून लेंगे प्याज अद्रक लेक्षुन को हमने भून लिया है आप देख सकते हैं प्याज गल चुका है अद्रक लेक्षुन भी भून गया है लेक्षुन पहले भूनने का रिजन है कि इसकी कच्चापन दूर हो जाती है नहीं तो सब्जी जालने के बाद डालेंगे तो फिर ये साला आड़ करेंगे तो गैस का फेम हम स्लोप कर लेंगे और उसमें हम डालेंगे आधा चमस हर्दी पॉडर दो चमस धनिया पॉडर आधा चमस तीजा पॉडर और हम दो चमस लाज मिर्च पॉडर डालेंगे आप अपने टेश्ट के मिर्च डालें कम तीखा पॉसंद है तो कम डालें फर इसमें मिक्स जादा डालते हैं यह जूँकि इसी की क्रेवी बनती है अब हम इसे एक से तेज मिनट तक मशाला को भून लेए तो कूँकि अपना देख सकते हैं अपनी मसाला भून गई है कितना बढ़ है अब हम एक ग्वाड फली है जिसको हमने दो तीन बार धोकर की उसके उपर का और यह वाला पार दोनों काट के लिया है तो हमने सभी गवार्फली को दोनों पॉइन को काटके खटाके दो बार धो लिया है तो कोई-कोई इसके छोटे-छोटे पीसेश करके मनाते हैं पर हम यहाँ पे खड़ा गवार्फली बनाएंगे यह बहुत ही तेश्टी लगता है अब हम गवार्फली को मशाला में डाल देंगे तो आप देश सकते हैं हम गवार्फली को मैशाला के साथ अज़ से म्वार्फली कर दीने हैं अब हम क्या करेंगे एक कभर से कभर करके तीन से चार मिनद तक एक दम स्लोग फ्लेम पे पकाएंगे फिर हम आपको शेक करके बताएंगे अब हम कभर हटाके एक बार ग्वार्थली शेक करेंगे तो आप देख सकते हैं ग्वार्थली अपने काफी गल चुपी है इसे हम एक बार अज्थे से चला लेंगे अब इसमें हम डालेंगे एक बारी कटा हुआ टमाटर जिसे हमने छोड़े चोड़े पीसेस में काट रखा रहें और इसे हम डालके अच्छे से निस्ट कर लेंगे अब हम ताथ में डालेंगे taste के अदुशार नमद, तो हम यहाँ पे नमद भी डाल दे रहे हैं और अच्छे से गौर्ख लीको चला लेंगे अब हम इसे ध़क के आठ से दस मिनट और पकाना है जिससे की तमाटर अच्छे से गल जाए और ग्वार्खली भी और फुरी सी गल जाएगी अब हम धक्कन हैं ताके एक बार फिर से ग्वार्खली चला लेंगे तो आप देख सकते हैं अपनी टमाटर जो है वो भी गल चुकी है अगर आपसे टमाटर इतनी जल्दी नहीं कली है तो एक से दो बार और चला के ढखके गला लीजिए पर यहां पर सब शबजियां अच्छे से गल चुकी है ग्वार्खली टमाटर अब हम क्या करेंगे इसमें डालेंगे एक चमच गर्म मशाला और शाथ में हम डालेंगे इसमें ग्रेट किया हुआ कोकोनट यानी की नाडियत इससे यह सब्जी भी चार चार लग जाती है इसका टेस्ट आप भुला नहीं पाएंगे जब बनाएंगे तो और इससे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्जी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया अब हम कभर करके इसे चार से पास मिनद तक और पका लेंगे हम सब्जी को एक बार चेख कर लेते हैं अब को हम सब्जी चेख करके बताते हैं कि वार्फली पसी की नहीं तो हम एक वार खली को प्लेट में निकाल के आपको चमच से दबा के भी खाते हैं यह बहुत अच्छे से गल चुपी है क्योंकि हमने इसे कभर करकर के दस-दस मीनट करके इस इतार बाद पकाया है ग्रेवी भी अच्छे से गल चुकी है अब हम उसे मिक्स करके और डैस्टी फ्लेम को आउप कर लेंगे यह बहुत ही बढ़ियां सब्जी बनकर तयार होई है जैसा कि आपने सुना होगा इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं अब चलिए हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं अब तो फ्रिंड्स लिहां सी रिखिए कितनी बढ़ियां वार्ख हंडी की सब्जी तै़ार हूई है टिश्ट तो आप बना के खाएंगे तभी मालूम परेगा पर ये बहुत ही बेतरीन सब्दी तयार होती है इसे आप रोटी, पूरी, पराठा, चापाती के साथ खा सकते हैं और बनाना कितना आजान है वो भी आपने देख लिया तो अगर आज की मेरी ये ग्वार्फली की सब्दी की रेश भी आपको पसंद आई हो तो मेरी जैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सेयर कीजिए और कमिल करना मत भूलिए, धन्यवाल